नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। श्री माता वैष्णो देवी में बर्फबारी पर्यटकों के आकर्षण का बनी केंद्र। अन्य राज्यों की तरह जम्मू कश्मीर में भी शराब के लाइसेंस का नहीं होगा नवीनीकरण, हर साल टेंडर होंगे जारी। श्री माता वैष्णो देवी के लिए 30 दिसंबर से पांच जोड़ी ट्रेन शुरू होगी शुरू। और भीषण भूस्खलन के कारण श्रीनगर लेह राष्ट्रीय राजमार्ग 31 दिसंबर से रहेगा पूरी तरह बंद। अब खबरें विस्तार से। श्री माता वैष्णो देवी जाने वाले भक्तों के लिए रेलवे पांच जोड़ी ट्रेनों की सुविधा शुरू करने जा रहा है। मौजूदा समय में ट्रेन नंबर 02919, 02920 डॉक्टर अंबेडकर नगर श्री माता वैष्णो देवी कटरा और ट्रेन नंबर 02461, 02462 नई दिल्ली श्री माता वैष्णो देवी कटरा नई दिल्ली श्री शक्ति एक्सप्रेस का ही संचालन हो रहा है। अंबाला मंडल वरिष्ठ वाणिज्य अधिकारी हरिमोहन ने बताया कि 30 दिसंबर से पांच जोड़ी ट्रेन शुरू कर दी जाएगी। वहीं नांदेड़ जाने वाली सचखंड एक्सप्रेस भी 1 जनवरी से नई समय सारिणी के अनुसार चंडीगढ़ के रास्ते रेलवे ट्रैक पर दौड़ती नजर आएगी। सरकारी विभागों में फैले भ्रष्टाचार पर कार्यवाही करने की मांग को लेकर हाईकोर्ट में दायर जनहित याचिका की सुनवाई के दौरान दो जज वाली खंडपीठ ने एक महत्वपूर्ण निर्देश जारी कर केंद्र शासित प्रदेश सरकार से उन भारतीय सेवा अधिकारियों के नाम की सूची सौंपने को कहा है, जिन पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं। खंडपीठ ने सामान्य प्रशासनिक विभाग को ये सूची मामले की अगली सुनवाई के दौरान पेश करने के सख्त निर्देश दिए हैं। श्रीनगर लेह राष्ट्रीय राजमार्ग को भारत चीन गतिरोध के बढ़ने के बाद पूरी सर्दियों के दौरान खुले रखने का निर्णय लेने के बाद के ऑपरेशन स्नो लेपर्ड को स्थगित कर दिया गया है। बीआरओ के अनुसार बर्फ हटाने के दौरान और गाड़ियों के जोजिला पार करने के दौरान जान माल के खतरे को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया। उनके अनुसार इस बार जल्दी हाईवे खोलने का प्रयास किया जाएगा। बीआरओ के एक अधिकारी ने बताया कि इस बार निर्देश मिले थे कि भारत चीन के बीच बढ़े गतिरोध के चलते श्रीनगर लेह राष्ट्रीय राजमार्ग को खुला रखा जाएगा, लेकिन पिछले एक महीने के दौरान 30 से ज्यादा भीषण हिमस्खलन की घटनाओं को ध्यान में रखते हुए अब इस मार्ग को 31 दिसंबर से पूरी तरह से बंद रखने का फैसला लिया गया है। अगर आप माता वैष्णो देवी के दर्शन का कार्यक्रम बना रहे हैं तो ये समय आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा। माता वैष्णो देवी के भवन से लेकर अर्धकुंवारी तक हुई मौसम की पहली बर्फबारी से पूरे पहाड़ बर्फ से ढक गए हैं। भवन परिसर की अलौकिक छटा स्वर्ग सा एहसास करवा रही है। कड़ाके की ठंड और बर्फबारी में भी श्रद्धालुओं के उत्साह में कोई कमी नहीं आई है। यात्री मां वैष्णो देवी के जयकारे लगाते हुए आ जा रहे हैं। कोरोना महामारी के कारण माता वैष्णो देवी की यात्रा में आई कमी के बाद अब फिर श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ा रहा है।
इस समय स्कूलों में सर्दियों की छुट्टियां चल रही हैं और अधिकतर शिक्षा संस्थान कोरोना के कारण बंद हैं। नया साल आने में महज दो दिन ही बचे हैं और उससे पहले हिमपात हो चुका है। लंबे इंतजार के बाद ट्रेनें भी चल रही हैं। मौजूदा समय में भी देश भर से करीब दस हजार श्रद्धालु रोजाना दर्शन के लिए कटरा पहुंच रहे हैं। ऐसे में पूरे आसार हैं कि आने वाले दिनों में यात्रा में खासी बढ़ोतरी होगी। अब जम्मू कश्मीर में शराब का लाइसेंस का नवीनीकरण नहीं होगा। यहाँ भी अन्य राज्यों की तरह हर साल शराब के नए लाइसेंस बाकायदा टेंडर से जारी होंगे। वर्ष 2021-22 के लिए नए एक्साइज पॉलिसी के तहत ही आबकारी विभाग शराब व्यवसाय के लिए लाइसेंस जारी करेगा। यह आदेश जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच ने दिया है। इसके लिए सरकार को तीन माह का समय भी दिया गया है। साल 2020 आतंकी संगठनों के लिए काल बनकर आया। सुरक्षा बलों ने हिजबुल मुजाहिदीन, लश्कर तैयबा, जैश समेत सभी बड़े आतंकी संगठनों की कमर तोड़ दी। आतंकी संगठनों के कई मोस्ट वांटेड कमांडर मारे गए। 6 मई को ऑपरेशन जैकबुड में हिजबुल मुजाहिदीन का मुख्य कमांडर रियाज नाइकू मारा गया। आतंकियों के खात्मे की कहानी यही नहीं समाप्त होती। देश के वीर जवानों ने चुनौतियों से भरे कई ऑपरेशन को अंजाम देकर आतंकी संगठनों को खात्मे की कगार पर पहुंचा दिया।
अब वक्त हो चला है ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
कांग्रेस पार्टी की तरफ से सोमवार को सीमावर्ती गांव दबलैर में बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें जिला विकास परिषदों के चुनावों में कांग्रेस पार्टी को मिली हार पर मंथन किया गया। बैठक में पूर्व मंत्री तथा कांग्रेस पार्टी के राज्य उप प्रधान रमन भल्ला मुख्य तौर पर मौजूद थे, जबकि कांग्रेस पार्टी के ब्लॉक का आरएसपुरा से उम्मीदवार रहे रमेश लाल मोटन, ब्लॉक मीरा साहब की उम्मीदवार चंद्रप्रभा तथा प्रदेश कांग्रेस सचिव पंडित पवन रैना सहित पार्टी के कई वरिष्ठ नेता भी मौजूद थे। बैठक के दौरान जिला विकास परिषद चुनावों में कांग्रेस पार्टी को मिली हार के कारणों पर चर्चा की गई तथा पार्टी को आगामी चुनावों के लिए तैयार रहने के लिए पार्टी कार्यकर्ताओं का मनोबल भी बढ़ाया गया। इस दौरान पार्टी कार्यकर्ताओं ने कहा कि पार्टी के कुछ नेताओं ने पार्टी उम्मीदवारों के खिलाफ ही प्रचार किया, जिस कारण कांग्रेस पार्टी को हार का सामना करना पड़ा। उन्होंने कांग्रेस पार्टी हाईकमान से अपील करते हुए कहा कि ऐसे नेताओं पर पार्टी द्वारा सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। पार्टी के जिला उप प्रधान सरदार रविंदर सिंह ने कहा कि कांग्रेस पार्टी के कुछ नेता पार्टी के खिलाफ काम नहीं करते तो कांग्रेस पार्टी की जीत होती। इस मौके पर पूर्व मंत्री रमन भल्ला ने अपने विचार रखते हुए कहा कि पार्टी को मजबूत करने के लिए कार्यकर्ताओं को दिन रात मेहनत करने की जरूरत है, ताकि पार्टी आगामी विधानसभा चुनावों में बेहतर प्रदर्शन कर सके।
ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਜੈਸੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ, ਰਾਜਗੋਪਾਲਚਾਰੀ ਔਰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਸਾਥੀ ਹੋਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਸਾਰੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ। ਔਰ ਅੱਜ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮੰਥਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਖੜੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਦੋ ਬੜੇ ਦਿੱਗਜ ਨੇਤਾ ਰਮੇਸ਼ ਮੋਟਨ ਜੀ, ਚੰਦਰ ਮੋਹਨ ਪ੍ਰਭਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਚੁਣਾਵੀ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਖੜੇ ਸਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਮਿਲਿਆ। ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੰਚ 'ਚ ਸਾਡੇ ਨੇਤਾ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਗਾਰੂ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਹੋਣ, ਅਜੀਤ ਜੀ ਹੋਣ, ਜ਼ਾਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੋਣ, ਬਲਬੀਰ ਜੀ ਹੋਣ, ਸੰਦੀਪ ਜੀ ਹੋਣ, ਸ਼ਾਮ ਮਹਿਰਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਪੂਰੀ ਤਾਕਤ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰਨਾ।
पैंथर्स ने एक बार फिर जम्मू कश्मीर पुलिस में कार्यरत एसपीओ को वेतन न मिलने पर कोर्ट का दरवाजा खटखटाने का मन बना लिया है। पैंथर्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी सेवा सिंह बाली ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने की जानकारी पत्रकार वार्ता कर दी। उन्होंने कहा कि प्रशासन की नाकामी की वजह से ये एसपीओ कर्मचारी लंबे समय से मांग को सरकार व प्रशासन के समक्ष रख चुके हैं, लेकिन इस पर कोई भी सुनवाई नहीं हुई। लिहाजा पैंथर्स ने अब इन्हें इंसाफ दिलाने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख करने की ठान ली है।
एक वो और दूसरा मिनिमम वेजेज एक्ट और एक रेगुलर पॉलिसी इनके ऊपर फ्रेम की जाए, यही हमारी डिमांड है। मैं आप सब चैनलों से, चैनल के माध्यम से यही गुजारिश करना चाहूंगा एक बार फिर प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया से कि इस पे जाती तवज्जो दे और 35,000 परिवार के साथ।
विभिन्न विभागों में अस्थायी तौर पर काम कर रहे कर्मचारियों को स्थायी करने की मांग ने फिर जोर पकड़ा है। पीएचई कैजुअल लेबर यूनियन के प्रधान तनवीर हुसैन की अध्यक्षता में हरि सिंह पार्क में आज बैठक कर लंबित मांगों पर चर्चा की गई। इस मौके पर प्रधान ने कहा कि डीडीसी चुनाव से पहले उन्हें आश्वासन दिया गया था कि चुनाव संपन्न होने पर उनकी मांग को हल कर 60,000 अस्थायी कर्मचारियों को पक्का किया जाएगा। अगले माह यानी 5 जनवरी तक उनकी मांग को हल नहीं किया गया तो वह बड़े स्तर पर आंदोलन छेड़ेंगे, जिसका प्रशासन जिम्मेवार होगा।
भी हमारा एक बहुत बड़ा कन्वेंशन हो रहा है, जम्मू में भी आज मीटिंग चल रही है, 5 तारीख को फिर यहाँ पे मीटिंग होगी। तो गियर अप करने की कोशिश है इस पूरे आंदोलन को। अगर सरकार ने हमारा मसला हल नहीं किया तो तमाम जितने भी अनरेगुलराइज लोग हैं, चाहे वो साक्षर भारत मिशन के एनवाईसी है, एनवाईके भी है, या वो हमारे पीएचई है, पीडीडी है, youth service and sports agriculture है, जितने भी डिपार्टमेंट हैं, हम एक यूनाइटेड प्लेटफॉर्म आ रही है, हमारा एक जम्मू कश्मीर का यूनाइटेड फ्रंट चल रहा है, उसको मजबूत, मजबूत करके और आगे जो इसके लिए आगे प्रोग्राम देंगे। और कुछ भी यहाँ पे अगर ऐसा कुछ होता है तो उसकी जिम्मेदारी फिर यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन की और यहाँ की सरकार की होगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जान से मारने की धमकी देने पर आज डोगरा फ्रंट ने जोरदार प्रदर्शन किया। संगठन के प्रधान अशोक गुप्ता ने कहा कि पीएम मोदी को जान से मारने की धमकी देने वाले व्यक्ति को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, ताकि फिर इस तरह की कोई हिम्मत ना जुटा सके। इसी के साथ किसानों के साथ इंसाफ करने की भी उन्होंने मांग की।
चाहते हैं। इसलिए मैं मांग करना चाहता हूं, ये आंदोलन गलत हाथों के अंदर ना जाए, ये आंदोलन गुमराह ना हो पाए। इसलिए श्रीमान प्रधानमंत्री जी, राकेश टिकैत जी किसानों से बात करके जो कल कर रहे हैं उससे समझौता करो, वातावरण को शुद्ध करो। और ऐसे लोग जो मारने और धमकियां देने का प्रयास करना चाहते हैं, उनके पकड़ करके जेलों के बंद बंद करो। ये टिकैत जी को भी स्टेटमेंट देने का प्रयास करना होगा।
कश्मीरी माइग्रेंट अनएम्प्लॉयड यूथ एसोसिएशन ने रोजगार न देने की मांग को लेकर आज भी प्रशासन के खिलाफ प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि प्रशासन की गलत नीतियों के कारण उन्हें नौकरियां न देकर उनके साथ नाइंसाफी की जा रही है। प्रशासन आए दिन उन्हें आश्वासन पर आश्वासन दिए जा रहा है। 2017 में रोजगार के पैकेज के अधीन 45 युवाओं को प्रशासन ने आज तक नौकरियों पर नहीं रखा, जिस पर उन्होंने उपराज्यपाल से मांग की है कि बेरोजगार व उम्र दराज हुए युवाओं के साथ इंसाफ होना चाहिए।
इतनी देरी क्यों कर रहे हैं? क्या चाहते हैं? आज हमें यहाँ पे देखो रोड पे आ गए हम। अगर जब तक हमारी लिस्ट को ये रिलीज नहीं करेंगे हम तब तक यहाँ से नहीं उठेंगे और झूठे आश्वासन नहीं चलेंगे। बस यही कह रहे हैं कि हमें कम से कम आप बता दो कि आपने पैंतालीस, ये पैंतालीस कैंडिडेट की बात नहीं है। आपने कितने दिनों से आप आ रहे हो? एटी फोर डेज से हम बता रहे हैं कि पैंतालीस फैमिलीज की बात है जो कश्मीर जाना चाहती है, वहाँ पे सर्व करना चाहती है। हम तब तक यहाँ से नहीं उठेंगे जब तक गवर्नर सर हमें बताएंगे नहीं, वो अपॉइंटमेंट नहीं देंगे, तब तक हम यहाँ से नहीं उठेंगे। उन्हें यही कहना, प्रार्थना यही कर रहे हैं हम कि हमारी लिस्ट को जल्द से जल्द।
नेशनल अवामी यूनाइटेड पार्टी ने उपराज्यपाल से जम्मू कश्मीर में रिक्रूटमेंट पॉलिसी को फास्ट ट्रैक स्तर पर किए जाने की मांग की है। पत्रकार वार्ता कर पार्टी के सदस्य ने कहा कि यहां के जो लोग उम्र दराज हो रहे हैं उनके लिए भी विशेष छूट देकर उनके साथ भी इंसाफ किया जाए ताकि उन्हें भी रोजगार मिल सके।
गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि जम्मू कश्मीर के युवाओं को और जो ओवर एज हो रहे हैं, जो छः लाख से भी ज़्यादा लोग हैं, उनके लिए क्या सोचा है सरकार ने? क्या सरकार की मंशा है जम्मू कश्मीर के लोगों को नौकरी देना? अगर मंशा है तो फिर फास्ट ट्रैक में रखा जाए। जितने भी जॉब रिक्रूटमेंट निकलती हैं, जो भी इंटरव्यूज हों, वो जल्द से जल्द हों। यही मैं एलजी साहब से अपील।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हां, हमारे यहां बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।